हेलो स्टूडेंट्स, मैं Shine Luthra. आज मैं आपको इस वीडियो में कक्षा सात का अध्याय चार सरल समीकरण उसकी प्रश्नावली चार दशमलव एक का प्रश्न चार करवाऊँगी। प्रश्न चार है, निम्नलिखित कथनों के लिए समीकरण दीजिए, यानी कि यहाँ पे कथन लिखे हुए हैं और हमने इसको समीकरण में लिखना है, ठीक है। स्टेटमेंट्स हमें दे रखे हैं यहाँ पे। फर्स्ट है, संख्याओं x और चार का योग नौ है। इसको कैसे लिखेंगे हम? संख्याओं x और चार, यानी कि x और चार का योग मतलब दोनों को प्लस करना है और जो उसको प्लस करने के बाद आंसर आ रहा है वो नौ है। संख्याओं x और चार का योग, योग है तो उसका मतलब प्लस, योग क्या है? नौ है, ठीक है। एक का दस गुणा सत्तर है, यानी कि एक का दस गुणा मतलब एक को हमने दस से क्या करना है, नहीं सेकंड इसका ये है, y में से दो घटाने पर आठ प्राप्त होते हैं। Y में से क्या घटाना है हमें? दो, बड़ा सिंपल है। Y में से दो घटाने पर हमें आठ प्राप्त होता है। उसके बाद a का दस गुणा सत्तर है, बहुत सिंपल है, यानी कि a का दस गुणा मतलब a गुणा दस, उसका बराबर कितना है? सत्तर, यानी कि a को दस से करेंगे तो क्या आ जाएगा? दस ए आ जाएगा, इक्वल सेवेंटी। उसके बाद फोर्थ है, संख्या b को पांच से भाग देने पर छह प्राप्त होता है। ये भी सिंपल है, b को किससे भाग देना है? पांच से भाग देना है। b को पांच से भाग दिया तो छह प्राप्त होता है। उसके बाद पांचवा है, t का तीन चौथाई पंद्रह है। अब t का तीन चौथाई पंद्रह कैसे लिखेंगे हम? तीन चौथाई यानी कि तीन चौथाई क्या होता है? थ्री अपॉन फोर, तीन चौथाई, ये क्या है? T का, t का तीन चौथाई पंद्रह इक्वल पंद्रह, ऐसे जो हम इसको लिखेंगे। T का तीन चौथाई पंद्रह है। उसके बाद सिक्स सिक्स पार्ट है, m का सात गुणा और सात का योगफल आपको सतहत्तर देता है। M का सात गुणा यानी कि पहले m को हम क्या कर लेंगे, सात से गुणा कर लेंगे और फिर उसका योगफल यानी कि उसका जो आ, उसमें हम क्या जमा कर देंगे, सात, योग है तो सात जमा कर देंगे, उसको आपको क्या देता है, सतहत्तर देता है। यानी कि m को सात से गुणा करेंगे तो m सात जमा सात इक्वल सतहत्तर, ठीक है। ऐसे ही एक संख्या x की चौथाई ऋण चार आपको देता है, एक संख्या x की चौथाई। अब वो संख्या कौन सी है उसको हम यहाँ पे लिखा हुआ एक संख्या x की चौथाई ऋण। अब x का चौथाई क्या होता है, एक बटा चार, एक बटा चार हो गया ये x का चौथाई, और उसका जो ऋण है आपको, ऋण मतलब माइनस, माइनस चार और आपको चार देता है, इक्वल चार, ठीक है। ये हो गया x का एक चौथाई, उसका ऋण चार और उसका आपको चार देता है, ऋण मतलब माइनस करना। यदि आप y के छह गुने में से छह घटाएं तो आपको साठ प्राप्त होगा, y के छह गुने में से। अब y का छह गुना मतलब छह गुना y, Y के छह गुणे में से अगर आप छह घटाएं, y का छह गुणा हो गया y गुणा छह, उसमें से छह घटाएं तो आपको साठ प्राप्त होता है। तो y गुणा छह कितना हो गया, y छह माइनस छह इक्वल सिक्सटी। ठीक है, यदि आप z के एक तिहाई में तीन जोड़े तो आपको तीस प्राप्त होता है। अब z का एक तिहाई क्या होगा, एक बटा तीन, एक बटा तीन ये हो गया z का एक तिहाई। इसमें क्या जोड़ें, तीन जोड़ें, जमा तीन, तो क्या प्राप्त होता है, तीस प्राप्त होता है। ठीक है, z का एक तिहाई जमा तीन, तो उसमें हमें तीस प्राप्त होता है। तो यहाँ पे हमारा प्रश्न चार कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका प्रश्न पांच करेंगे। होपफुली आपको वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.